Hi guys, subscribe and press the bell icon so that you'll never miss a video of my channel. Hi guys, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में बात होगी फरक्का एक्सप्रेस को मिलने जा रहे एलएचबी कोचेस के बारे में, और यहाँ जो बात होगी वह आपको शायद ही किसी ने बताई होगी, क्योंकि मैं इसके एलएचबी कोच के बारे में पूरी डिटेल्स बताऊंगा कि कितने कोचेस मिलने वाले हैं और कब मिलने वाले हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें और सभी के साथ शेयर करें। फरक्का एक्सप्रेस मालदा से दिल्ली के बीच चलने वाली एक महत्वपूर्ण ट्रेन है, जिसका परिचालन सप्ताह के सातों दिन होता है। कुछ दिन वाया फैज़ाबाद होकर तो कुछ दिन वाया सुल्तानपुर होकर। काफ़ी पुरानी ट्रेन होने के कारण इसके डब्बों की हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी है और इस कारण इसे नए डब्बों की आवश्यकता है, और इसी को पूरा करने के लिए अब रेलवे बोर्ड ने इसे एलएचबी देने का फरमान जारी किया है। तो आइए जानते हैं इसके एलएचबी कोच और उससे जुड़े डिटेल्स के बारे में विस्तार से। भारत में एलएचबी डब्बों का निर्माण तीन रेल कारखानों में होता है। पहला आईसीएफ चेन्नई, दूसरा आरसीएफ कपूरथला और तीसरा एमसीएफ रायबरेली। तो फरक्का एक्सप्रेस में लगने वाले जो एलएचबी डब्बे हैं उनका निर्माण मॉडर्न कोच फैक्ट्री रायबरेली में हो रहा है। फरक्का एक्सप्रेस का भी परिचालन चार डेडिकेटेड ब्लू आईसीएफ रेक के साथ होता है। एलएचबी कन्वर्शन के बाद भी इसे चार डेडिकेटेड रेक की ही ज़रूरत पड़ेगी, बस वो एलएचबी रेक होंगे। तो इस कारण इसे काफ़ी ज़्यादा तादाद में एलएचबी डब्बों की आवश्यकता है। कुल मिलाकर इसे 104 डब्बे चाहिए, जिसमें से 16 डब्बे एज स्पेयर होंगे, जबकि बाकी 88 डब्बे रेक में यूज़ होंगे। तो उन 88 डब्बों में से 20 डब्बे थर्ड एसी के, 4 डब्बे सेकंड एसी के, 4 डब्बे पेंट्री कार के, 32 डब्बे स्लीपर क्लास के, 20 डब्बे जनरल क्लास के और 8 डब्बे L H B S L R के होंगे। इसके एल एच बी फिकेशन में एक खास बात यह होगी कि इसे L H B S L R coach मिलेंगे। पहले इसे L H B E O G मिलना था, लेकिन रेलवे बोर्ड के नए आदेश के बाद अब इसे L H B S L R मिलेगा। इस रूट की अभी एक ट्रेन में L H B S L R coach है और वह है मालदा जमालपुर इंटरसिटी एक्सप्रेस के। L H B S L R की खासियत यह है कि इसके जनरेटर कार में भी लोग सफ़र कर सकते हैं, स्पेशली लेडीज़ और दिव्यांगजन, तो उनके लिए डेडिकेटेड सीटिंग अरेंजमेंट होता है L H B S L R में। तो अब सवाल है कि यह एल एच बी डब्बों के साथ कब से चलेगी। तो रेलवे बोर्ड ने जो इसके कोच अलॉटमेंट का ऑर्डर निकाला है उसमें उसने आदेश दिया है एमसीएफ रायबरेली को कि फाइनेंशियल ईयर 2020 और 2021 के क्वार्टर वन में इसके कोचेस का प्रोडक्शन होना है एमसीएफ में, और उसके बाद ही इसके कोच एज अ रेक बनाकर Malda town भेजे जाएंगे और उसके कुछ दिनों के बाद मालदा से यह एलएचबी डब्बों के साथ चलने लगेगी। लेकिन इसके साथ साथ छः अन्य ट्रेनों का एलएचबीफिकेशन होना है, जिसके कोचेस का प्रोडक्शन एमसीएफ रायबरेली करेगी, वो भी क्वार्टर वन में। तो इसके लिए रेलवे बोर्ड ने एक नंबरिंग सिस्टम निकाला है कि पहले एमसीएफ रायबरेली को इस ट्रेन के एलएचबी कोचेस का प्रोडक्शन करना है, उसके बाद दूसरे ट्रेन का। तो इस नंबरिंग सिस्टम में फरक्का एक्सप्रेस को छठा नंबर दिया गया है, यानी फरक्का एक्सप्रेस के कोचेस के प्रोडक्शन के पहले पांच अन्य ट्रेनों के कोचेस का प्रोडक्शन होगा, फिर ही फरक्का एक्सप्रेस के कोच प्रोड्यूस होंगे और फिर भेजे जाएंगे।
तो यह देखकर यह कहा जा सकता है कि Farakka express को एलएचबी डब्बे तो ज़रूर मिलने वाले हैं, लेकिन अभी इसके लिए कुछ और महीनों का इंतज़ार भी करना पड़ेगा। तो गाइज़, उम्मीद है आपको यहाँ दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सभी के साथ शेयर भी करें ताकि सभी लोगों को पूरी जानकारी मिल सके। और भी ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वह बगल में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुंच जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.